नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। तो आज हम बात करेंगे Ancient History. Ancient History मतलब प्राचीन इतिहास के सिलेबस और बुक्स के बारे में, रिकमेंडेड बुक्स के बारे में जो ऑफिशियली वहाँ चलती हैं, ठीक है। फिर चाहे आप एफिलेटेड कॉलेज के स्टूडेंट हो या फिर मेन कैंपस के हो, C M P, I S D C, A D C और क्या हुआ जे टी हो गया, एस पी, सॉरी यार बहुत सारे कॉलेज हैं, एस पी एम, आर्यकन्या, हमीदिया, जितना भी कॉलेज है सब में वही बुक, वही सिलेबस, वही पेपर चलता है। पेपर भी एक ही तारीख को होगा, सारे कॉलेजेस में एक साथ होगा मेन कैंपस के साथ, ठीक है। तो पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स, फिलोसफी, इन सब पर मैंने वीडियो बना दिया है, बुक्स सिलेबस बता दिया है, आप जाकर देख सकते हो प्लेलिस्ट में। साथ ही इन सब की जो बुक्स हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होता है, आप वहां से भी ऑर्डर कर सकते हो या फिर मार्केट से भी ले सकते हो। लेकिन लेते समय ध्यान देना, नया एडिशन, न्यूली एडिशन आपको लेना है। जो भी बुक लो, जहां से भी लो, न्यूली एडिशन लो, ठीक है। ऑनलाइन तो न्यूली ही मिलेगा, लेकिन आप बाहर से लेते हो तो ध्यान देना इस बात को। तो इस पेपर की बात कर लें हम Ancient History की, तो इसमें आपको दो पेपर लिखने होते हैं, ठीक है। पहला पेपर होता है बीए पार्ट फर्स्ट में, अ, पेपर नंबर फर्स्ट, ये सेकंड है। पेपर नंबर फर्स्ट देखिए, early culture and civilization of India, ठीक है। Early cultures and civilization of India, paper number first. आपको पेपर के नाम याद होने, अपने सब्जेक्ट में जितने भी पेपर हैं उसके नाम याद होने मस्ट हैं, ठीक है, तभी आप प्रिपरेशन अच्छी कर पाओगे। दूसरे पेपर का नाम होता है, नाम है history of India to the Kushanas. कहाँ से कहाँ तक आपको हिस्ट्री इसमें पढ़नी है सेकंड पेपर में, ये ध्यान दे लो। 600 बीसी से 319 एडी तक आपको यहाँ कवर करना है जितने भी इंसिडेंट हुए हैं Ancient India में, ठीक है। तो पहले पेपर के टॉपिक्स देख लीजिए। यूनिट फर्स्ट में आपको इतना ही पढ़ना है, यूनिट सेकंड में इतना ही पढ़ना है, यूनिट थर्ड में इतना ही पढ़ना है, यूनिट फोर्थ में इतना और यूनिट फिफ्थ में इतना। ध्यान देना है, पेपर के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। एक यूनिट से सिर्फ एक क्वेश्चन आता है, मतलब दो आएंगे और करके एक ही क्वेश्चन आपको करना होता है, तो आप डिवाइड करके कम काम, मतलब कि कम पढ़ के ज़्यादा मार्क्स ला सकते हो, ठीक है। क्योंकि 5 यूनिट है जिसमें आपको 5 ही क्वेश्चन लिखने होंगे और 10 क्वेश्चन आता है, डिवाइड करके आप कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल हम बुक्स की बात कर लेते हैं, वो आप स्ट्रेटेजी बनाइएगा। पेपर फर्स्ट, पेपर फर्स्ट में early culture and civilization of India की बेस्ट बुक है D.K. Bhattacharya. उसका बुक का नाम है an outline of Indian prehistory. D.K. Bhattacharya की an outline of Indian prehistory, ये इंग्लिश मीडियम वालों के लिए बेस्ट बुक है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां से ले सकते हो, नहीं तो मार्केट से ले सकते हो, प्राइस वगैरह देख लो जाके। और हिंदी मीडियम के स्टूडेंट अगर आप हैं तो राधाकांत वर्मा, राधाकांत वर्मा, आर के वर्मा की पुस्तक है भारतीय प्रागैतिहासिक संस्कृतियाँ, पुरातत्व अनुशीलन भाग एक और दो, दो पार्ट्स में है, आप इसे ले सकते हो। नहीं तो आपको एक ही पार्ट लेना है तो डॉक्टर जे एन पांडे, ठीक है, पुरातत्व विमर्श, एक ही बुक में सब कुछ हो जाएगा आपका। तो डॉक्टर जे एन पांडे पुरातत्व विमर्श, ये भी बहुत ही अच्छी बुक है। तो दोनों बुक में एक बुक आप ले लीजिए, मेरे according doctor J N Pandey ले लीजिए, ठीक है, पुरातत्व विमर्श। अब बात कर लेते हैं पेपर नंबर टू की, ठीक है। Paper number two, paper number two history of India up to the Kushanas, इसमें आपको क्या करना है, इसके लिए बेस्ट बुक है इंग्लिश और हिंदी दोनों के लिए एक ही राइटर चलता है, वह है V D Mahajan, ancient India book का नाम है Ancient India, राइटर है V.D. Mahajan, ठीक है। और हिंदी मीडियम वालों के लिए प्राचीन, प्राचीन भारत और बुक का राइटर है V.D. Mahajan, ठीक है। दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल है, आप इसे ही ले लीजिए क्योंकि आपके सेकेंड ईयर में काम आएगी। फ़र्स्ट ईयर में तो काम ही आएगी, सेकेंड ईयर में भी आपको बुक नहीं लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो अगर आप हिंदी मीडियम में हैं और V.D. Mahajan नहीं लेना चाहते हैं तब आपके लिए एक ऑप्शन है डी एन झा की। डी एन झा, श्रीमाली और के एम तीनों ने मिलकर लिखा है प्राचीन भारत का इतिहास, इसको ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके प्राइस वगैरह देख लो। बाकी आपको ये यूनिट वाइज अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी बनाना है, ठीक है, ताकि मार्क्स आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू अच्छा कर सको, ठीक है। तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। विंटर वेकेशन स्टार्ट हो गए हैं, बुक्स ले लीजिए, क्लास शायद ना चलें, विंटर वेकेशन के बाद ही पॉसिबल है, तो बुक्स वगैरह ले लीजिए, ऑर्डर कर लीजिए या फिर मार्केट से ले लीजिए, ठीक है। तो ख्याल रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़िएगा, ठीक है। Bye bye.